Hi friends, welcome to A to Z learning channel. आज का वीडियो है TATA MOTORS के बारे में। आज इस वीडियो में हम बातें करने वाले हैं TATA MOTORS से रिलेटेड जो भी latest news है उसको हम बात करेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे और जो एक सवाल TATA MOTORS के इन्वेस्टर्स के माइंड में है कि इस कंपनी में चल क्या रहा है, ये कंपनी का स्टॉक क्यों गिरता जा रहा है, इन सब बातों का हम बहुत ही डिटेल में एनालिसिस करेंगे, आपको समझने में हेल्प करेंगे कि इस कंपनी में चल क्या रहा है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है अगर आप TATA MOTORS के शेयर होल्डर हैं या TATA MOTORS में investment के बारे में सोच रहे हैं। तो बिना कोई देरी के हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली चीज़ तो हम करेंगे यहाँ पे जब, अ, TATA MOTORS के फाइनेंशियल्स को समझते हैं। TATA MOTORS के फाइनेंशियल्स को समझने के लिए हमने आपकी स्क्रीन पे ले आए हैं ये टिकर टेप का एक समराइज्ड वर्जन होता है जिसमें वो ओवरव्यू करते हैं हर कंपनी का। तो ये बहुत ही, अ, मुझे सिंपल लगता है इसलिए मैं इसको यूज़ करता हूँ। अ, तो TATA MOTORS की अगर हम बात करें तो इनका जो क्लोजिंग प्राइस था, शेयर प्राइस जो था फ्राइडे का, कल का, वो 296 रुपीज़ का था, जो कि अपने हाई लेवल से काफ़ी नीचे है। तो अगर एक महीने की रिटर्न की बात करें, जैसा कि आपकी स्क्रीन पे है कि ये शेयर 10.6% माइनस रहा है एक महीने की रिटर्न के हिसाब से। अगर टिकर टेप के जो 5 पैरामीटर्स पे कंपनी को हम असेस करें तो इंट्रिंसिक वैल्यू में टिकर टेप कह रहा है कि ये, अ, रेड फ्लैग है क्योंकि करंट प्राइस उनके हिसाब से, अ, इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू से ज़्यादा है। और अगर रिटर्न की बात करें या डिविडेंड रिटर्न की बातें करें तो दोनों ही पैरामीटर्स में भी ये स्टॉक रेड फ्लैग है। लेकिन at the same time ticker tape thinks कि इनका एंट्री पॉइंट अगर ये और खरीदने के लिए या एक्युमुलेट करने के लिए शेयर प्राइस अभी भी सही है और कोई भी मेजर रेड फ्लैग ये नहीं देख रहे हैं स्टॉक के अंदर। मेरा जो अपनी समरी है उसमें ये कहते हैं कि देखो TATA MOTORS में कई चीज़ें अच्छी हो रही हैं जिसकी बातें अभी हम थोड़ी देर में डिटेल में करेंगे। और ये शेयर प्राइस जो है वो शेयर प्राइस कई चीज़ों को रिफ्लेक्ट कर रहा है, जैसे कि हमें पता ही है कि पेंडेमिक की सिचुएशन इंडिया में थोड़ी बिगड़ रही है। जगुआर लैंड रोवर जो बिगेस्ट कंट्रीब्यूटर है टाटा मोटर की प्रॉफिटेबिलिटी का और सेल्स का, वो यूके में है और उसका यूके यूरोपियन मार्केट में काफ़ी एक्सपोजर है। वो सारी मार्केट्स पिछले एक दो महीने से 3 महीने से किसी ना किसी तरीके से लॉकडाउन में हैं, इसलिए भी काफ़ी सारे क्लाउड्स हैं इस कंपनी के लिए। तो जो शेयर प्राइस है वो कई चीज़ों को रिफ्लेक्ट करता है, लेकिन at the same time company में काफ़ी चीज़ें अच्छी चल रही हैं। तो चलिए अब बातें करते हैं हम ऐसा क्या चल रहा है कंपनी के अंदर।
तो पहली पहली बात तो ये हमें आपको रिमाइंड करनी चाहिए कि ये टाटा मोटर का जो अपने 52 वीक्स का पिछले एक साल में जो लो प्राइस था वो बिटवीन 63 टू 65 रुपीस था। तो अगर हम उस लेवल से देखें तो even after reduction, the recent one month reduction in the share price, जिससे घटने के बाद 296 पे शेयर प्राइस क्लोज हुआ है फ्राइडे को, from 65 to 296 is all still a very good story. तो इस कंपनी के स्टॉक ने अपने शेयर होल्डर्स को बहुत अच्छी रिटर्न की है। लेकिन हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने इसको तब खरीदा जब ये 320 का था या 330 का था या 350 का था, तो आपको ये लग रहा होगा कि ये तो 350 से 300 के आसपास आ गया। तो वो चीज़ डेफिनेटली हुई है, अगर आप उसमें फंस गए हैं तो आप डेफिनेटली नहीं फील कर रहे होंगे। लेकिन अगर आप होलिस्टिक पिक्चर देखें इसकी पिछले एक साल की, तो उसमें ये कोई दो राय नहीं है कि पिछले एक साल में टाटा मोटर का share price has been the best performing, one of the best performing share in the market, in Indian market. तो ये बात जरूर हमें दिमाग में रखनी चाहिए। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें कि jlr का, जैसे हमने बात की कि काफ़ी एक्सपोजर है यूके यूरोपियन मार्केट को जहां लॉकडाउन चल रहा है, तो ये कहीं ना कहीं टाटा मोटर के शेयर प्राइस में भी रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन एट द सेम टाइम अगर TATA MOTORS के हम सेल्स नंबर चाइना मार्केट में रखेंगे, चाइना मार्केट में jlr की काफ़ी इंपॉर्टेंट सेल होती है, वहाँ पे it's showing very very strong numbers, almost 20% से ग्रो कर रहा है वहाँ पे। और इंडिया मार्केट का भी देखें तो भी सेल्स नंबर इनके काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं TATA MOTORS की, काफ़ी सारे नए प्रोडक्ट लॉन्च हो गए हैं इंडिया में, आ, और सारे ही प्रोडक्ट अपने सेगमेंट में काफ़ी काफ़ी अच्छी अच्छी सेल्स लाने में हेल्प कर रहे हैं TATA MOTORS की। और इसको अगर हम समझें मार्केट शेयर के नंबर से तो आपको ये हैरानी होगी कि Tata Motor has been the fastest growing company in India in last one year. Maruti ने, Hyundai ने अपने अपने मार्केट शेयर को लूज किया है, सिर्फ टाटा मोटर ही है एक कंपनी है जिसने अपना जो शेयर है मार्केट शेयर बढ़ाया। हालांकि तेरी कुछ एक दो कंपनियां और भी हैं जिन्होंने अपना मार्केट शेयर इंक्रीज किया है, लेकिन जितना सिग्निफिकेंटली टाटा मोटर ने इंक्रीज किया है पिछले एक साल में, उतना किसी भी कंपनी ने नहीं किया। इनका शेयर मार्केट शेयर जो लास्ट फरवरी में होता था पाँच परसेंट के आसपास या पाँच परसेंट से थोड़ा सा नीचे, वो बढ़ के अब करीब करीब नौ परसेंट का हो गया है। तो ये बहुत अच्छी ग्रोथ स्टोरी है टाटा मोटर की। और ये सब इसलिए भी हुआ है कि उन्होंने जो नए प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं वो काफ़ी अच्छे रिसीव किए गए हैं कस्टमर्स ने, इनकी आफ्टर सेल सर्विस भी बहुत अच्छी है। तो ये सारी बातें कहीं ना कहीं TATA MOTORS को हेल्प कर रही हैं। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात अगर करें, जैसे अगर हम फ्यूचर की बात करें अगले पाँच दस सालों में काफ़ी बड़ी बेट है कि इंडियन मोटर इंडस्ट्री जो है उसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का बिगेस्ट शेयर होगा और इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में टाटा मोटर ऑलरेडी एक डोमिनेंट प्लेयर है। इनका मार्केट शेयर 60% है। ये वहीं पे रुक भी नहीं रहे हैं, ये अपने नए इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च कर रहे हैं, जैसे कि jlr का ये एक इलेक्ट्रिक व्हीकल इंडिया में लेके आने वाले हैं, ताकि जो प्रीमियम सेगमेंट में, लग्जरी सेगमेंट में भी ये इलेक्ट्रिक ऑप्शन कस्टमर को देने वाले हैं। सिमिलरली इनका प्लान ये भी है कि लाइट कमर्शियल व्हीकल भी इलेक्ट्रिक ये लॉन्च करने वाले हैं और by December they will launch. और already companies like Amazon, Flipkart are queuing up to place their orders, क्योंकि वो अपना डिलीवरी सिस्टम को आ, सारा का सारा इलेक्ट्रीफाइड व्हीकल को यूज़ करना चाहते हैं, तो उसमें TATA MOTORS को काफ़ी बेनिफिट होने वाला है। तो ये सारी बातें तो आपको अगर समझ रहे हैं तो ये सारी बातें अच्छी हैं, तो फिर भी शेयर प्राइस क्यों नहीं इनका बढ़ रहा है, शेयर प्राइस क्यों कम हो रहा है, तो उसके क्या रीज़न है? तो आइए समझते हैं उनको कि क्या रीज़न है। पहली बात तो जैसा मैंने कहा कि ये शेयर प्राइस 65 63 के लोएस्ट लेवल को देख चुका है पिछले एक साल में, और वहाँ से बढ़ के अपना हाईएस्ट इसने 357 पे बनाया था और अब वो 357 से करीब करीब 300 के आसपास आ गया है। तो जो इसमें हो रहा है, क्योंकि इसने इतनी अच्छी ग्रोथ देखी है पिछले एक साल में शेयर प्राइस ने, तो वो कंसोलिडेशन हो रहा है। तो कंसोलिडेशन शेयर प्राइस का होना लाजमी है, होना बहुत नेचुरल है जब शेयर प्राइस इतना मैसिवली ग्रो करता है। तो TATA MOTORS के साथ भी to a certain extent that is what is happening. तो इसमें कोई फंडामेंटली कोई रॉन्ग नहीं हो रही है चीज, लेकिन कंसोलिडेशन जरूरी था क्योंकि जो स्टॉक प्राइस है वो अपने लोएस्ट लेवल से ऑलमोस्ट फोर एंड हाफ टाइम्स बढ़ा हुआ था। दूसरी बात, आपको सबको पता है कि पैंडमिक जो है उसकी डिस्ट्रप्शन अभी भी ख़त्म नहीं हुई। अगर इंटरनेशनली बात करें तो इंटरनेशनली भी यूके यूरोप में काफ़ी सिचुएशन ख़राब है। इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी केसेस काफ़ी बढ़ते जा रहे हैं। आ, कल के केसेस जो 24 आवर्स थे वो मोर देन 60,000 थे। तो कहीं ना कहीं वो जो डिस्ट्रप्शन है पैंडमिक की रिलेटेड वो अभी भी ओवर नहीं हुई है, वो कहीं ना कहीं अभी भी डिस्ट्रप्शंस को कर रही है और उसकी वजह से भी share price are reacting because uncertainty है और sharemarket को कभी भी अनसर्टनिटी पसंद नहीं आती है। गोल्डमैन सैक, जिन्होंने अभी अभी कुछ बताया कि गोल्डमैन सैक ने इनका शेयर प्राइस उनके हिसाब से टारगेट जो था वो वो ये कह रहे हैं कि ये गोल्डमैन सैक के हिसाब से टाटा मोटर के पास अभी भी फर्दर 20% डाउन साइड देख सकते हैं हम स्टॉक में, क्योंकि फंडामेंटल बेसिस पे जिस पेस पे इसका शेयर प्राइस बढ़ा था वो इसकी ट्रू वैल्यू नहीं है। ट्रू वैल्यू इसकी जो प्लेस कर रहे हैं गोल्डमैन सैक वो 240 के आसपास है। तो अगर अभी 300 के आसपास शेयर चल रहा है तो इसमें 20% फर्दर डाउन साइड एक्सपेक्ट की जा सकती है गोल्डमैन सैक के हिसाब से। तो ये इंपॉर्टेंट खबर है। हालाँकि गोल्डमैन सैक जो 240 का प्राइस बोल रहा है वो इन्होंने बढ़ा दिया है, पहले ये 175 बोल रहे थे, अब उसको बढ़ा के इन्होंने 240 कर दिया। तो कहीं ना कहीं फंडामेंटली जो डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल है कंपनी की उससे गोल्डमैन सैक भी इंप्रेस है, लेकिन फिर भी उनके हिसाब से ये 300 का स्टॉक नहीं है, ये 240 का स्टॉक है। तो ये भी कहीं ना कहीं sharemarket में एनालिस्ट रिफ्लेक्ट कर रहे होंगे, इन्वेस्टर रिफ्लेक्ट कर रहे होंगे कि गोल्डमैन सैक का व्यू कोई छोटा व्यू नहीं होता। तो अब हमारे साथ पास जो एक सवाल रह जाता है कि अभी नेक्स्ट क्या है। देखिए, अगर आप शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हैं और TATA MOTORS में investment आप शॉर्ट टर्म गोल्स के हिसाब से कर रहे थे तो इसको तो प्रेडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल होता है कि कल प्राइस इसका क्या होने वाला है या परसों प्राइस क्या होने वाला है या एक हफ्ते में या एक महीने में स्टॉक प्राइस क्या होगा। मगर लॉन्ग टर्म अगर इन्वेस्टर अगर आप हैं, लॉन्ग टर्म शेयर होल्डर हैं आप TATA MOTORS के, तो उसमें जो फंडामेंटली मैं देखता हूं उसमें कई पॉजिटिव देखता हूं। एक तो पॉजिटिव मैं देखता हूं कि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल में बहुत ही बड़े प्लेयर हैं और इसके प्लान बहुत ही स्ट्रांग हैं, प्रीमियम के लिए भी, लाइट कमर्शियल व्हीकल के लिए। तो इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो भी ग्रोथ आएगी वो काफ़ी majority of that growth will go to Tata Motors. दूसरी चीज, direction of travel with the new product launches, after sale service, management team, वो सारी चीजें काफी काफी स्ट्रांग नजर आ रही हैं TATA MOTORS में। इनके प्लान भी हैं कि ये डेट फ्री बन जाएँगे अगले 2-3 सालों में। तो ये सारी चीजें बहुत अ, मायने रखती हैं। हालाँकि इनको अभी जो सीईओ इन्होंने अपॉइंट किया था नया, वो बिफोर ज्वाइनिंग ही अपने कैंडिडेचर को विड्रॉ कर लिया है, लेकिन अ, ये कहना कि वो कंपनी में कोई कमी की वजह से किया था वो मुश्किल है, क्योंकि कई बार ऐसे डिसीजन इतने सीनियर लेवल पे लोग अपनी जॉब को, अ, एक्सेप्ट करने के बाद, नई जॉब को एक्सेप्ट करने के बाद जब चेंज करते हैं, जनरली प्राइवेट पर्सनल रीजन की वजह से होते हैं। तो उसमें मैं नहीं समझता कि कोई ज़्यादा हमें सोचने की ज़रूरत है। So overall direction of travel wise fundamentally company काफ़ी स्ट्रांग है और सही डायरेक्शन में जा रही है। तो over longer term I see a very very bright future for Tata Motors. और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल की अनाउंसमेंट जो आ रही हैं वो तो बहुत ही अच्छी न्यूज़ है इस कंपनी के शेयर होल्डर्स के लिए। तो long term it remains a good, uh, stock to invest in, stay invested in.
मे बी ये जो कंसोलिडेशन हो रहा है शेयर प्राइस में, जो डिप्स देख रहे हैं शेयर प्राइस में, maybe this is an opportunity for you to further accumulate और परचेज these shares. तो उम्मीद करता हूँ आपको ये शॉर्ट वीडियो पसंद आया होगा और एक सिंपल एक्सप्लेनेशन TATA MOTORS का आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो आपसे रिक्वेस्ट यही रहेगी कि प्लीज़ आप, अ, हाँ, लाइक बटन को प्रेस करके अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसको शेयर कीजिए। और अगर अभी भी आपने हमारा चैनल A to Z learning subscribe नहीं किया है तो हम अर्ज करेंगे आपको कि प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, हमारी व्यूअर्स फैमिली का पार्ट बनिए, ताकि आप हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन इमीडिएटली पा सकें और यह भी डिसाइड करने में हमारी हेल्प करें कि किस टॉपिक्स में हमारे नए वीडियो बनने चाहिए। So thank you so much and good luck with your investment decisions.